नमस्कार साथियों, मैं योगेश गुप्ता एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel railway पाठशाला पे। देखो भाई, जैसा कि आपको पता है कि ग्रुप डी की परीक्षाएं चल रही हैं और इन परीक्षाओं में जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो ऑप्टिक्स से ज्यादा आ रहे हैं, इलेक्ट्रिसिटी से क्वेश्चन आ रहे हैं। तो मैंने आज की सुबह की शिफ्ट का पेपर देखा तो कुछ एमीटर की रीडिंग से रिलेटेड सवाल आ रहे हैं। हाँ, हालांकि मैंने अमीटर की रीडिंग के जो क्वेश्चन आ रहे हैं वो रेजिस्टेंस बनाकर अमीटर की रीडिंग बता देगा, धारा पूछ लेगा, या फिर रेजिस्टेंस देकर वोल्ट मीटर यानी वोल्टेज बता देगा, अमीटर की रीडिंग पूछ लेगा, ऐसे ढेर सारे क्वेश्चन आ रहे हैं। तो मैंने एक अमीटर की रीडिंग पर क्वेश्चन लिया है ताकि मैं अमीटर की रीडिंग का अच्छा कॉन्सेप्ट आपको समझा सकूं। ओके, तो जल्दी से वाले क्वेश्चन को देखिए, सॉल्व करने का प्रयास करिए और देखिएगा क्वेश्चन को देखने के बाद घबराना बिल्कुल नहीं है। जितना बड़ा क्वेश्चन होता है उतना ही आसान, उतना ही ईजी क्वेश्चन होता है। चलो क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। बोला जा रहा है कि यदि दिखाई हुई आकृति में प्रत्येक का प्रतिरोध 9 ओम है, मतलब ये जो रेजिस्टेंस लगाए गए हैं ना, ये इनमें से प्रत्येक का रेजिस्टेंस 9 ओम है। प्रत्येक का रेजिस्टेंस 9 ओम का मतलब ये भी तुम्हारे 9 ओम का रेजिस्टेंस है, ये भी 9 ओम का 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 है, ये भी 9 ओम का, ये भी 9 ओम का, ये सारे के सारे रेजिस्टेंस आपके 9 9 9 ओम के। अब ध्यान से सुनना, तो बोला जा रहा है कि अमीटर का बताइए पाठ्यांक कितना होना चाहिए, मतलब आपको यह बताना है कि अमीटर की रीडिंग कितनी होनी चाहिए, यह है प्रश्न आपका। ओके, तो अमीटर की रीडिंग का क्या मतलब होता है, ध्यान से सुनना और कायदे से समझना। जब भी कभी मुझसे कहा जाता है कि आप अमीटर की रीडिंग बताइए या आप वोल्ट मीटर की रीडिंग बताइए, तो इसका अर्थ यह होता है कि अमीटर और वोल्ट मीटर में कितना करंट जा रही है। अगर बात अमीटर की करते हैं तो आपको करंट निकाल देना, वही उसकी रीडिंग होगी। वोल्ट मीटर की बात करते हैं तो आप वोल्टेज निकाल देना, वो उसकी रीडिंग होगी। समझ पा रहे हैं ना? तो मुझे सबसे पहले यह देखना पड़ेगा कि अमीटर में कितनी करंट जाएगी, समझ रहे हैं, प्रयास करिए ना। तो अमीटर में अगर मुझे करंट निकालनी है तो मुझे सबसे पहले ये 9 9 9 9 9 9 इनका नेट रेजिस्टेंस निकालकर धारा निकालनी पड़ेगी सबसे पहले। तो आप ये कहना दोस्त कि ये सारे 9 9 9 9 ओम के देखो समांतर है, अगर ये सब समांतर है तो मैं पूछूं इनका नेट रेजिस्टेंस कितना होना चाहिए, तो कहना जब 10 ओम के या यूं कहिए कि आर ओम के बराबर प्रतिरोध समांतर में लगे होते तो याद करो उनका परिणामी होता है आर बटे एन। तो अगर ये 9 ओम के प्रतिरोध है और 9 संख्या में भी है तो इनका जो नेट रेजिस्टेंस हो जाएगा वो 9 ओम बटे संख्या 9, तो इसका मतलब ये हुआ कि नेट रेजिस्टेंस हो जाएगा 8 ओम। सबसे पहले तो आप इसका नेट रेजिस्टेंस निकाल लो, ओके। फिर बैटरी तुम्हारे 9 वोल्ट की है, इसका मतलब अगर मैं आपसे पूछूं कि धारा आई बराबर कितनी होगी जो इससे निकलेगी, तो कहना धारा आई बराबर जो फॉर्मूला होता है दोस्त मेरे वो होता है V upon are. ध्यान से सुनना, V upon are.
होता है। वोल्टेज कितना है? 9, बताइए नेट रेजिस्टेंस कितना है? 8। तो धारा जो यहां से निकलेगी वो 9 एम्पियर की धारा निकलेगी। लेकिन कहां से 9 एम्पियर की धारा निकलेगी? तो कहना 9 एम्पियर की जो धारा निकलेगी वो यहां से निकलेगी। तो आप ऐसा कह सकते हो कि यहां से जो बहने वाली धारा हो जाएगी वो 9 एम्पियर की होगी, इसलिए मैंने उसको 9 ए कह दिया। ओके, तो धारा यहां से देखिए 9 एम्पियर की बहेगी, लेकिन जैसी ही ब्रांच मिलती जाएंगी, ब्रांच मिलती जाएगी तो धारा डिस्ट्रीब्यूट होती जाएगी, धारा डिस्ट्रीब्यूट हो जाती जाएगी। तो ब्रांच जैसे ऐसे मिलेगी धारा आगे चल के डिस्ट्रीब्यूट होती जाएगी, मतलब आगे भी बढ़ेगी, अरे ये यहां से नहीं आगे बढ़ेगी, बस यहां से खत्म। और उसके बाद कह सकते हो बटेगी और आगे डिस्ट्रीब्यूट होगी। अरे आप इस ब्रांच को पूरी तरह से हटा ही दीजिएगा एक्चुअली में। अगर आपने इसको हटाया नहीं दोस्त तो सवाल जो है तुम्हारा हो सकता है कि ये इनकम्प्लीट हो जाता। ओके, तो आप ये जो लास्ट वाली ब्रांच है ना, ये ब्रांच, ये आप इस ब्रांच को यहां से हटा ही दीजिए, ये ब्रांच मान लीजिए नहीं है यहां से, ठीक है। अब देखो, तो मैंने ये कहा कि धारा का मान आपने 9 एम्पियर निकाला, यानी यहां से 9 एम्पियर की धारा बहेगी, तो 9 एम्पियर की जाएगी तो जरूर, लेकिन वो 9 एम्पियर की धारा देखो यहां पर भी कुछ आ जाएगी, कुछ यहां पर भी आ जाएगी, कुछ यहां पर भी, कुछ यहां पर भी, कुछ यहां पर भी, कुछ इस ब्रांच में, कुछ इस ब्रांच में, कुछ इस ब्रांच में, कुछ इस ब्रांच में, है ना। तो भाई ये सारे के सारे बराबर ओम है, अगर बराबर ओम है तो सारी धारा डिस्ट्रीब्यूट हो रही, मतलब यहां से तुम्हारी 9 एम्पियर की धारा गई, अब सब में 8 8 8 8 एम्पियर कर दो क्योंकि बराबर बांटना है, तो यहां पर 8 एम्पियर की धारा हो जाएगी, यहां से 8 एम्पियर की धारा, यहां से 8 एम्पियर की धारा, यहां से 8 एम्पियर की धारा, समझ रहे हैं ना। तो 9 में से 4 एम्पियर तो इधर चला गया, तो बाकी बचा कितना, तो कह देना 5 एम्पियर की धारा आगे निकल जाएगी। ये देखिए 5 एम्पियर की धारा आगे। सेम तरीके से, सेम तरीके से इसमें हर एक में 8 एम्पियर की धारा यहां, 8 एम्पियर की धारा यहां, 8 एम्पियर की धारा यहां से, 8 एम्पियर की धारा यहां से, 1 एम्पियर की धारा यहां से, है ना। फिर जब 5 एम्पियर को 8 8 ampere, 8 8 ampere, 8 8 ampere divide करेगा तो ये देख लीजिए फाइनली यहां से, फाइनली यहां से, फाइनली यहां से, यहां से, यहां से, इन सबको मिलाकर टोटल कितनी धारा आएगी, तो कह देना अमीटर में बहने वाली धारा 5 एम्पियर हो जाएगी, हो जाएगी। बाकी ये जो ये वाली 8 8 है ना, ये आगे चल के निकल जाएगी, ये आगे चल के निकल जाएगी। तो ये वाली जो 8 8 8 8 4 एम्पियर की धारा है वो अमीटर में नहीं गुजरेगी। अब जब अमीटर में नहीं गुजरेगी तो आप बताइए अमीटर में कितनी धारा गुजर रही है, तो कहना ये जो 8 8 8 8 8 है ये सब 5 एम्पियर की धारा अमीटर में गुजर रही है, इसलिए अमीटर की जो रीडिंग मानी जाएगी दोस्त वो मानी जाएगी 5 एम्पियर। ओके, तो जब भी कभी रीडिंग वाले सवाल आएंगे वो इसी तरह से सॉल्व होंगे। हालांकि मैंने आपको एक बढ़िया क्वेश्चन लिया ताकि आप कॉन्सेप्ट समझ सको, इससे आसान क्वेश्चन भी बन सकते हैं जिसमें हम लोग रीडिंग को निकाल सकते हैं। ओके, तो मैं आप लोगों को एक क्वेश्चन देता हूं, जल्दी से आप सब लोग इसका रीडिंग निकाल के दिखाइएगा। तो मैं आपके सामने जल्दी से एक क्वेश्चन का डायग्राम बना देता हूं और ये क्वेश्चन का मुझे आंसर बताइएगा। मान लीजिए आपके सामने ये मैंने एक बैटरी लगा दी। बैटरी के बाद मैंने आपके सामने ये देखिए इस तरीके से दो रेजिस्टेंस लगा दिए। पहला ये रेजिस्टेंस हो गया, ये पहला रेजिस्टेंस हो गया, ठीक है। फिर तुमसे पूछा जाएगा कि अगर मैं यहां पर एक अमीटर लगा देता हूं, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल मैंने अमीटर जो लगाया वो यहां पर लगाया, ये तो ये मेरा अमीटर हो गया। यहां पर मैंने एक अमीटर लगा दिया, ये सर अमीटर हो गया, ठीक है। तो तुमसे पूछा जाएगा बताइए अमीटर की रीडिंग कितनी होनी चाहिए। कुछ मैं ए, नाम दे देता हूं, जैसे कि मान लीजिए यहां पर मैंने दे दिया कि ये 6 ओम का रेजिस्टेंस हो गया, ये मैंने कह दिया 3 ओम का रेजिस्टेंस हो गया, और ये जो बैटरी मैंने कह दी ये 12 वोल्ट की बैटरी कह दी। कितने वोल्ट की? 12 वोल्ट की। तो तुम्हें यह बताना है कि दिखाए गए डायग्राम में, अब देखो यहां से धारा निकलेगी, लेकिन वो धारा अमीटर की रीडिंग नहीं होगी। अमीटर की रीडिंग वो होती है जो अमीटर में बहने वाली धारा होती है, बस इतनी बात समझो, बात समझे ना। तो तुम्हें आपको कमेंट में आंसर बताना है, आंसर आपको यह बताना है कि बताइए अमीटर की रीडिंग कितनी होगी, अमीटर की रीडिंग क्या होगी। ओके, तो अगर ये आंसर आप दे पाए इसका मतलब आपको समझ में आ गया। ओके, तो आपको पिछला वाला सवाल का सोल्यूशन कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। रीडिंग और वोल्ट मीटर की रीडिंग वाले सवाल पूछे जा रहे हैं और अच्छे कॉन्सेप्ट पूछे जा रहे हैं। तो वीडियो कैसा लगे कमेंट में नीचे बताइएगा कि वीडियो की क्वालिटी कैसी थी, आपको समझ में आया कि नहीं आया। और इसी तरह के वीडियो के लिए आप लोग हमारा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।